तो चलिए आज बनाते हैं व्रत में खाई जाने वाली एक नहीं दो ऐसी मज़ेदार रेसिपी, जिसके लिए ना तो आपको तैयारी करनी है पहले से कोई और ना ही बहुत झंझट है। झटपट बनने वाली रेसिपी है, खाने बहुत बहुत टेस्टी होती है। व्रत में खाइए, बिना व्रत के खाइए। चलिए देखते हैं क्या बनाते हैं। तो आज की व्रत की रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है दो बड़े साइज़ के रफली कटे हुए आलू। आलू काट के धो लिया था। साथ में जाएंगे तीन मीडियम साइज़ के लाल लाल टमाटर। तीखेपन के लिए चार से पाँच सूखी लाल मिर्च और साथ में टेस्ट को बढ़ाने के लिए इसमें डाल देंगे हम सूखा नारियल। इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आने वाला है। अब इसमें डाल देंगे हम दो ग्लास पानी ताकि सभी चीज़ें पानी में अच्छे से पक जाएँ। अच्छे से मिला देंगे। अब ढक के पकने देंगे ताकि जो आलू है पक जाए, टमाटर पक जाए, बाकी चीज़ें नरम सी हो जाए। और यहाँ लगभग चार पाँच मिनट हो चुके हैं और ये देखिए टमाटर कितने अच्छे से पक गया, छिलका भी अलग हो गया है। आलू को चेक कर लेंगे और ये देखिए आलू कितने अच्छे से पक गया है, एकदम परफेक्ट। तो पहले हम क्या करेंगे, जो आलू है उसको हटा के बाकी चीज़ों को निकाल लेंगे बाउल में ताकि सभी चीज़ें ठंडी हो जाएं। तो ये देखिए मैंने यहाँ सभी चीज़ों को निकाल लिया है। इसको रख देंगे हम साइड में ठंडा होने के लिए। आलू को छान लेते हैं ताकि जो एक्स्ट्रा पानी निकल जाए और आलू भी अच्छे से ठंडे हो जाएं। आलू को छान लिया है, रख देंगे साइड में ठंडा होने के लिए। अब गैस पे रखेंगे पैन या कढ़ाई, इसमें डाल देंगे हम एक बड़े चम्मच धनिया के दाने। हम बना रहे हैं होममेड गरम मसाला जिसे आप व्रत में खा सकते हैं। आधे चम्मच जीरा लिया है, एक चम्मच काली मिर्च के दाने हैं, चार से पाँच लौंग है, दो सूखी लाल मिर्च है और साथ में जाएगा सूखा नारियल दो बड़े चम्मच, चार काजू लिया है और साथ में जाए थोड़े से करी पत्ता। इनमें जो मसाले आप नहीं खाते व्रत में स्किप कर सकते हैं, जो खाते हैं वो ऐड कर लीजिएगा। अच्छे से भून लेंगे ताकि सारे जो मसाले इनका जो फ्लेवर है अच्छे से निखर के आ जाए, मसाले क्रिस्पी से हो जाएं। और ये देखिए लो फ्लेम पे मसालों को मैंने काफ़ी अच्छे से भून लिया, मसालों का कलर कितना अच्छा आ गया है। मसालों को निकाल लें ठंडा होने के लिए, फिर इसको हम ग्राइंड करेंगे। और इसी पैन में डाल देंगे हम एक कप साबूदाना। मैंने यहाँ पे मीडियम साबूदाना लिया है, इससे बारीक भी आता है, इससे मोटा भी आता है, लेकिन हम ये वाला लेंगे। अब इसको हम अच्छे से लो फ्लेम पे सेकेंगे ताकि अच्छे से क्रिस्पी हो जाए और इनके अंदर जो मॉइस्चर होता है ना वो ख़त्म हो जाए। तो यहाँ पे चार पाँच मिनट के लिए बिल्कुल धीमी धीमी आंच पे साबूदाने को सेक लेना है ताकि क्रिस्पी से हो जाए, करारे से हो जाए। फिर निकाल लेंगे प्लेट में ठंडा होने के लिए, रख दें साइड में। अब लेंगे हम मिक्सी का जार, इसमें डाल देंगे हम टमाटर, लाल मिर्च और नारियल। नारियल को हम क्या करेंगे, हल्का पीसेस में कट कर लेंगे ताकि पीसना आसान हो जाए। और टमाटर जो छिलका उसको हटा देंगे, छिलका हम नहीं यूज़ करेंगे। तो ये देखिए मैंने छिलका हटा दिया, छिलका नहीं यूज़ करेंगे। अब इसमें डाल देंगे खटास के लिए दो बड़े चम्मच इमली का पानी, आप चाहे नींबू रस डाल सकते हैं। अदरक डाल देंगे फ्लेवर के लिए। साथ में टेस्ट को बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है धनिया का डंठल, इसमें काफ़ी अच्छा फ्लेवर होता है। कवर कर देंगे और पीस लेंगे।
और यहाँ टमाटर को बाकी चीज़ों के साथ में मैंने पीस लिया है, ये देखिए, लेकिन अभी कंप्लीट नहीं है, इसमें एक स्टेप और करेंगे। इसको रख देंगे हम साइड में। अब लेंगे हम मिक्सी के जार छोटा वाला, इसमें डाल देंगे साबुदाने सिके हुए। इसका हम बनाएँगे बेसिकली आटा। जितना एक बार में ग्राइंड हो जाए डाल दीजिएगा, सारा नहीं डालना है हमको। तो मैंने यहाँ पे दो पार्ट में डाला है। इसको हम एकदम अच्छे से बारीक पीस लेते हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ साबुदाने का जो आटा है एकदम अच्छे से बना के तैयार कर लिया है। ये देखिए एकदम परफेक्ट। तो यहाँ पे साबुदाने का जो आटा है बन के तैयार हो गया है। ऐसे और पीस लेंगे और इसी जार में डाल देंगे साफ़ करने के बाद में ये सिके हुए मसाले, इसको भी हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। और यहाँ पे हमारा होममेड व्रत में खाया जाने वाला जो मसाला है बन के तैयार हो गया है। मैंने इसको हल्का दरदरा रखा है, चाहे तो एकदम बारीक कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मसाला बन के तैयार हो गया है। गैस पे रखेंगे पैन या कढ़ाई, इसमें डाल देंगे एक बड़े चम्मच तेल या घी, जो भी आप खाते हैं व्रत में। तेल को गर्म कर लेंगे। जब तेल गर्म हो जाए इसमें डाल देंगे आधी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। इसको अच्छे से भून लेंगे, इससे काफ़ी अच्छा स्मोकी फ्लेवर आने वाला है। अब इसमें डाल देंगे टमाटर की प्यूरी। हल्का डाल देंगे जार के अंदर पानी, अच्छे से घुमा के निकाल लेंगे ताकि कुछ भी वेस्ट ना हो। अच्छे से मिला देंगे। और अच्छे से मिलाने के बाद में अब इसमें डाल देंगे हम फ्लेवर, आधी चम्मच नमक लिया है, एक चुटकी चीनी ली है और साथ में डाल देंगे आधी चम्मच मसाला जो हमने बनाया था, अच्छे से मिला देंगे। और मिलाने के बाद में इसको हम क्या करेंगे, मीडियम फ्लेम पकाएँगे ताकि चटनी है एकदम गाढ़ी सी हो जाए, अच्छे से पक जाए। और यहाँ पे चार पाँच मिनट पकाने के बाद में ये लीजिए तैयार है व्रत में खाई जाने वाली बहुत बहुत टेस्टी चटपटी सी खट्टी मीठी टमाटर मसाला चटनी जो खाने में बहुत टेस्टी होती है। एक बार बना लीजिए, पूरे पंद्रह दिन स्टोर कर लीजिए, फ्रिज में ख़राब नहीं होगी। व्रत में खाइए, बिना व्रत के खाइए, बहुत बहुत टेस्टी है। एकदम यूनिक रेसिपी चटनी की जो आपने आज से पहले कभी नहीं खाई होगी। इसको रख देंगे हम साइड में। अब देख लेते हैं आलू को। तो यहाँ पे आलू भी अच्छे से ठंडे हो गए हैं। अब इसको हम मसल लेंगे इस तरह से ताकि चिकना हो जाए ये। तो यहाँ पे देखिए आलू एकदम अच्छे से मसल लिए, डो के फॉर्म में आ गया है। अब इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार, आधी चम्मच होममेड मसाला व्रत में खाया जाने वाला, दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई, कद्दूकस किया हुआ अदरक, ढेर सारा हरा धनिया, इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आएगा। और साथ में टेस्ट को बढ़ाने के लिए मूंगफली का दरदरा पाउडर, मैंने यहाँ पे क्या किया था, थोड़ी मूंगफली ली थी, देसी घी में हल्का सा सेक लिया था, फिर मिक्सी में डाल के पीस लिया था, ऐसे छिलका नहीं हटाया था, छिलका मत हटाइएगा, ऐसे पीस लीजिएगा, अच्छे से मिला देंगे, इससे काफ़ी अच्छा क्रंच आएगा। तो यहाँ पे आलू का जो मसाला है बनके तैयार हो गया है। अब इसमें जाएगा साबूदाने का आटा। आलू में जितना मॉइस्चर है उसी के अंदर हम क्या करेंगे, इस आटे को मिलाएंगे। अगर आपको ज़रूरत पड़ती है फिर आप इसमें हल्का पानी ऐड कर दीजिएगा। तो पहले अच्छे से मसल लेते हैं आलू के अंदर साबूदाने के पाउडर को। तो ये देखिए साबूदाने का जो आटा था आलू के अंदर अच्छे से मिक्स हो गया है, एकदम डोके फॉर्म में आ गया है। ये देखिए बाइंडिंग हो रही है, लेकिन बहुत ही हल्का मुझे रूखापन लग रहा है, तो वो ना आए उसके लिए हम डाल देंगे इसमें हल्का सा पानी, छिट्टा डाल देंगे पानी का।
ताकि जो मिक्स है हमारा वो सूखा सूखा ना रहे, फटा फटा ना रहे, अच्छे से मिला देंगे। तो यहाँ लगभग तीन चम्मच मैंने पानी डाल दिया था धीमे धीमे, ताकि जो डो है एकदम चिकना सा बने। ये देखिए, डो एकदम चिकना हो गया है, चेक कर लीजिएगा। हाथों को पहले साफ़ कर लेंगे, उसके बाद हल्का तेल घी लगा लेंगे ताकि हाथ चिकना हो जाए हमारा। फिर इसकी हम बनाएँगे टिक्कियाँ। टिक्की हम ना तो बहुत मोटी बनाएँगे, ना तो बहुत पतली बनाएँगे, ताकि अंदर तक सिक जाए, क्रंची सी हो जाए, कच्चापन ना रहे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे एक टिक्की बना के तैयार कर ली है। साइड से हम क्या करेंगे, हल्का चिकना कर लेंगे ताकि टिक्की देखने में अच्छी लगे। तो ये देखिए कितनी मस्त लग रही है ना, एकदम कटलेट जैसी। तो यहाँ पे हमने साबूदाने की टिक्की बना के तैयार कर ली है, जो कि बहुत बहुत टेस्टी है। ऐसे ही हम और बना के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे सारी टिक्कियाँ एक साथ बना के तैयार कर ली हैं। देखिए कितनी मस्त लग रही है। अब इनको हम फ्राई करेंगे। तेल को मैंने गर्म कर लिया था मीडियम फ्लेम पे, लेकिन चेक कर लेंगे। तेल बहुत गर्म रहेगा फ्रेंड, एकदम डाल देंगे। टिक्की ऊपर से लाल हो जाएगी, अंदर कच्ची रह जाएगी। देखिए बबल्स निकाला, एकदम परफेक्ट है। अब डाल देंगे टिक्कियाँ हम, लेकिन साइड में डाल दीजिएगा, जितनी एक बार में आ जाए डाल देंगे। अगर आप बिगनर हैं, आपको बहुत कुकिंग करना नहीं आता है, आपको डर लगता है इस तरह से डालने में, तो आप कच्ची डाल दीजिएगा इस तरह से, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से ये फ्राई हो जाएंगे। तो मैंने यहाँ पे आधी टिक्कियाँ डाल दी हैं। अब क्या करेंगे, इसको हम मीडियम फ्लेम पे दो मिनट के लिए ऐसे छोड़ देंगे। जब अच्छे से टिक्कियों पे हल्का सा कलर आ जाएगा, फिर हम इनको हल्का हल्का रोल करेंगे। ये देखिए जब दो तीन मिनट हो जाएंगे, टिक्की पे हल्का हल्का कलर आ जाएगा इस तरह से, हल्का सा गोल्डन हो जाएगा ये, फिर इनको हम अपनी जगह से हिला देंगे। पहले बिल्कुल भी नहीं छूना है, ऐसे छोड़ देंगे, नहीं तो टिक्कियाँ फट जाएंगी। तो ये देखिए हल्का कलर आना शुरू हो गया है, तो बस छोड़ देंगे इनको हमें मीडियम फ्लेम पे सिकने के लिए, जब तक एकदम अच्छे से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। और ये देखिए टिक्की को मैंने छोड़ दिया था ऐसे ही, हल्का हल्का बस अल्टा पलटा था, ताकि टिक्की एकदम अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए, क्रिस्पी सी हो जाए, क्रंची सी हो जाए। कलर देखिए कितना परफेक्ट आया है, एक भी टिक्की फटी नहीं, टूटी नहीं है। बहुत ज़्यादा चलाइएगा मत, नहीं तो टिक्कियाँ फट जाएंगी। जब हल्का गोल्डन कलर आ जाए फिर इनको अलटते पलटते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है। टिक्कियाँ बनके तैयार हो गई हैं, निकाल लेंगे प्लेट में। तो ये लीजिए तैयार है गर्मा गर्म क्रिस्पी सी क्रंची सी आलू साबूदाने की टिक्की, साथ में तैयार है चटपटी सी तीखी सी टमाटर की चटनी, जो कि बहुत बहुत टेस्टी रहती है इसके साथ में। बहुत ही हल्का तेल सो करती है, इस बात का ध्यान रखिएगा। ये देखिए नैपकिन कितनी क्लीन है। तो बहुत ही परफेक्ट रेसिपी है, व्रत में खाइए, बहुत भारीपन नहीं लगने वाला है। और साथ में देखिए कितनी क्रिस्पी सी है, आवाज़ सुनिए। तो है ना कितनी क्रिस्पी सी, बाहर से क्रिस्पी अंदर से नरम मुलायम सी। व्रत में खाने के लिए एकदम परफेक्ट रेसिपी है, बहुत ही टेस्टी, बहुत मज़ेदार है। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो फ्रेंड, वीडियो को ढेर सारा लाइक करें, शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा, ताकि इस तरह की यूनिक और हेल्दी टेस्टी रेसिपी मैं आपके साथ में और भी शेयर करती रहूँ। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ में, अभी के लिए take care and bye bye.
आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, तो प्लीज़ फॉलो करिएगा। अभी के लिए धन्यवाद। Thanks to watch Priyanka kitchen zone.